Hello students, welcome to my channel Com Scholar. आज हम इस वीडियो लेक्चर में एक नया चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, that is value valuation of goodwill. देखिए, गुडविल तो आपने वैसे पढ़ा हुआ है ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कि गुडविल क्या होती है, एंड आपने इसके वैल्यूएशन के बारे में भी अच्छे से पढ़ा हुआ है, तीन मेथड आपने पढ़े होंगे प्रोबेबली। बट हम इसके बारे में अब हम थोड़ा एडवांस लेवल पर थोड़ा लेके जाएँगे कि गुडविल का बेसिक क्या है, इसके वैल्यूएशन क्यों करते हैं, एंड वैल्यूएशन के जो हम आपने ट्वेल्थ में आपने पढ़ा तो होगा, बट कुछ आपने कंसेप्ट शायद आपने इग्नोर कर दिए होंगे या फिर आपको जो है उस लेवल तक लेके नहीं गए होंगे जो आज हम आपको जो है इसमें वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे कि बीकॉम प्रोग्राम या बीकॉम ऑनर्स लेवल पे वैल्यूएशन गुडविल किस तरह होती है, राइट। देखिए, वैसे तो देखा जाए कि अगर हम बाकी चैप्टर से कंपेयर करें तो ऑब्वियसली ये ईजी चैप्टर है बिकॉज ये गुडविल की सिर्फ वैल्यूएशन है, राइट, एंड ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं है, बट येस आपको बहुत केयरफुल रहना है वाइल कैलकुलेशन, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं from the very basic, that means what is all about goodwill. देखिए, गुडविल को अगर हम अ, अगर हम किसी डेफिनेशन से बात करें तो देखो यहाँ पर कोई कहीं किसी बुक में कोई प्रॉपर डेफिनेशन लिखी नहीं है, राइट। तो इसको हम बस एक गुड गुडविल देखो क्या होती है, अगर मैं मतलब एक किसी लेमैन लैंग्वेज की बात करूँ तो गुडविल कहता है किसी reputation, reputation of the entity की बात हो रही है यहाँ पर, राइट। तो अगर किसी एंटिटी का अगर गुडविल है यानी कि रेपुटेशन, तो उसका क्या होता है, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब क्या है, it basically gives the it basically represent the present value of future expected profit, यानी कि फ्यूचर में होने वाले जो प्रॉफिट हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड हो सकते हैं, ठीक है, और उन सब के अगर आज हम प्रेजेंट में निकालें तो वो क्या बन जाएगी आपकी गुडविल। या फिर ये बोल सकते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है, it is an intangible asset which represents benefits of highly uncertain return. देखो कई बार क्या होता है कि हर बिजनेस को पता होता है कि मेरी इतनी कैपिटल लगी हुई है, मेरे बिजनेस का ये ऑपरेशन है, और अगर मैंने इतनी कैपिटल लगाई तो मुझे इतना एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा। लेकिन अगर मान लीजिए अगर आप क्या रिटर्न जो है मोर देन एक्सपेक्टेड आ गया, तो वो क्यों आया? क्योंकि आपकी अपनी एंटिटी की, कंपनी की आपकी गुडविल है, इसलिए आपकी सेल्स ज़्यादा हो गई इस बार, मोर देन एक्सपेक्टेड हो गई, मोर देन एक्सपेक्टेड आपका मुनाफा हो गया, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब आपकी जो है अनएक्सपेक्टेड आपके पास बहुत ज़्यादा प्रॉफिट या गेन हो जाता है, क्यों होता है? Just because of your goodwill. तो, तो आप, आपकी रेपुटेशन मार्केट में है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम goodwill. Make sure class that it is not a fictitious assets. देखिए फिक्टिशियस एसेट्स क्या होती है, जो अपने आप ही अराइज हो जाती है, इंटेंशन नहीं होता कंपनी का, जो कि अराइज होती है, राइट। जैसे कि प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, राइट। देखिए प्रीलिमिनरी एक्सपेंस से देखा जाए तो एक तरह का एक्सपेंस है जो कि पी एंड एल में डेबिट होना चाहिए, बट इसका नेचर ही ऐसा है अकाउंटिंग का कि इसको हमें बैलेंस शीट में लेके जाना पड़ता है और ये कंपनी का एसेट बन जाता है, मजबूरी बन जाती है, राइट। और देखा जाए तो फिक्टिशियस एसेट्स क्या होती है, जो, जो कि एक तरह का नुकसान जो कि खत्म हो चुका है बिल्कुल ही, ठीक, that mean जिसकी कोई मार्केट वैल्यू ही नहीं है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, फिक्टिशियस एसेट्स, राइट। तो गुडविल देखिए इन शॉर्ट हमने क्या पढ़ा, that mean it is the reputation of the entity which is the present value of future expected profits, right. अब क्वेश्चन अराइज होता है कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, इसकी मेथड यानी कि वैल्यूएशन। पहले पता होना चाहिए कि वैल्यूएशन हम कर क्यों नहीं गुडविल की। देखिए डिपेंड करता है कि एंटिटी कौन सी है। मान लीजिए अगर वो एंटिटी है कोई, मान लीजिए कंपनी है, तो कंपनी की गुडविल हम क्यों निकाल रहे हैं, for the purpose of the acquisition. मान लीजिए मैं किसी कंपनी को एक्वायर कर रहा हूँ तो उस कंपनी की मार्केट में गुडविल क्या है मुझे वो भी देखनी होगी, क्योंकि सीधी सी बात है अगर मान लीजिए मैं आप ही की कंपनी को एक्वायर कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी टोटल कंपनी के एसेट्स एंड लायबिलिटीज है, मैंने वो कैलकुलेट कर ली, नेटवर्थ मैंने निकाल लिया, मान लीजिए आया दस करोड़, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि नहीं दस करोड़ नहीं मुझे चाहिए तेरह करोड़। मैंने कहा तेरह करोड़ क्यों, क्योंकि तीन करोड़ आपकी कंपनी की गुडविल है। आप मुझसे जो नेटवर्थ से ज़्यादा जितना भी मांगोगे वो क्या है, just because of your goodwill, right. तो मेनली जो पर्पस होता है कंपनी में अगर गुडविल की बात होती है that is for the acquisition. किसी कंपनी को टेक ओवर करना, अमलगमेशन होना, कुछ भी होना, तो इसलिए हम जो गुडविल कैलकुलेट करते हैं, राइट। अब हम देख रहे हैं कि what are the various methods of calculating valuation of goodwill. First one is that is called average profit method, then आपका है that is called super profit method, third one is that is annuity method, fourth one is that is capitalization of super profit method, and the fifth one is that is the capitalization method, या फिर इसको बोला जाता है that is capitalization of average profit method, right. One by one discuss करते हैं। पहले हम बात करें that is average profit method. देखिए वैसे तो आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अच्छे से कर लिया होगा वैसे नो डाउट, बट फिर भी देखिए इसका एक थोड़ा ब्रशअप कर ले ताकि आपको इजीली अंडरस्टैंड हो जाए कि होता क्या है, और उसको हम जब हम प्रैक्टिकल पार्ट करेंगे तो आपको करने में मज़ा भी आएगा। देखिए Average Profit Method बेसिकली दो टाइप में जो आपका डिवाइड होता है, that is simple average and the weighted average, और हम दोनों के बारे में इसको डिस्कस करेंगे और दोनों में डिफरेंस भी देखेंगे। देखिए पहले बात करते हैं Average Profit Method यानी कि सिंपल एवरेज। पहले पता होना चाहिए क्यों हम जो है सिंपल एवरेज मेथड क्यों निकाल रहे हैं for the purpose of valuation of goodwill क्यों निकालना चाह रहे हैं। जैसे मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ कि पिछले पाँच साल का मुनाफा ये है, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, ये आपकी कंपनी की जो है पिछले पाँच साल का का क्या है, प्रॉफिट है। अब मैंने आपकी कंपनी को एक्वायर कर रहा हूँ, टेक ओवर कर रहा हूँ, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर हमने तो कोई इतनी मेहनत से जो है अपनी कंपनी बनाई थी, अब आप तो जो है सिर्फ हम, हमारी कंपनी को एक्वायर कर लोगे और आप मुनाफा कमाओगे। मैं कहा मैं तो कमाऊंगा मुनाफा, क्योंकि मैं बिजनेस, बिजनेस कर रहा हूँ ना। वैसे सीधी सी बात है, मैं अगर आपकी कंपनी को एक्वायर कर रहा हूँ तो मैं आपकी कंपनी को एक्वायर करना बंद थोड़ा करूँगा, मैं उसी सेम बिजनेस को कंटिन्यू करूँगा और मैं अपना प्रॉफिट अर्न करूँगा, राइट। अब क्वेश्चन ऐसा होता है, सीधी बात है कि आपने इतनी मेहनत करी, पाँच साल तक आपने मेहनत करी और आपने अब तक जो है देखिए इतना प्रॉफिट देखिए अर्न कर लिया। भाई दस हज़ार से आपने शुरू करा था और देखो पचास हज़ार तक आप लेके चले गए उसको, राइट। अब मैं जब आपकी कंपनी को एक्वायर कर लूँगा या आपके बिजनेस को जब मैं एक्वायर कर लूँगा तो आपको जो अब तक मुनाफा हो रहा था वो मुझे भी तो होगा, क्योंकि मार्केट में अब तक जो आपका नाम था वो तो आप कमा रहे थे, लेकिन जैसे ही वो बिजनेस आप मेरे नाम पे ट्रांसफर करोगे, ठीक है, उसके बाद मैं, मैं भी तो कुछ रिटर्न अर्न करूंगा उससे। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस है मार्केट में। मार्केट में पहले से पता है इस नाम का बिजनेस या इस नाम की कंपनी पहले से ही चल रही है, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो आपको अब तक मुनाफा हो रहा था वो मुझे भी अर्न होगा, राइट। अब आपने बोला कि भाई देखो इस साल जो है मेरे को जो है पचास हज़ार का मुनाफा हुआ था, ठीक है, तो जो है म, अ, मुझे, मुझे लगता है कि अ, जब आप मेरी कंपनी को एक्वायर कर लोगे तो अगले तीन साल तक ये प्रॉफिट का मुनाफा आपको मिलता रहेगा। यानी कि इस साल कितना मुनाफा हुआ आपको पचास हज़ार, और जैसे ही मैं आपका कंपनी को या आपके बिजनेस को एक्वायर कर लूँगा तो अगले तीन साल तक मुझे पचास हज़ार का जो है प्रॉफिट होता रहेगा। तो आपने बोला मुझे डेढ़ लाख रुपए एक्स्ट्रा चाहिए। मान लीजिए मैंने आपकी कंपनी को पाँच लाख रुपये में मैंने डिसाइड करा मैं पाँच लाख रुपये दूंगा। आपने बोला नहीं, ये पाँच लाख रुपये तो वो है जो मैंने अपनी कैपिटल लगाई थी, लेकिन ये मुनाफा लॉस ये तो मैं खो रहा हूँ, जो आपको होने वाला था वो तो मुनाफा अब होगा नहीं, लेकिन उल्टा वो मुनाफा मुझे होगा, और कब तक होगा? अगले तीन साल तक, राइट। तो फिर जब पचास हज़ार को मैंने तीन से मल्टीप्लाई करा तो that means डेढ़ लाख रुपए मुझे आप एक्स्ट्रा, यानी कि मैं आपको एक्स्ट्रा दूंगा, राइट। तो अब ये क्वेश्चन अराइज देखो मेरी तरफ से आ सकता है, भाई इस साल ठीक है आपको पचास हज़ार हुआ, लेकिन अगले साल देखो आपको चालीस हज़ार हुआ, तो मैं चालीस हज़ार के हिसाब से लूँगा। आप बोलोगे नहीं, फिर मैं बोलूँगा कि नहीं देखो फिर उससे पिछले साल तो तीस हज़ार का हुआ था, उससे लास्ट ईयर देखिए ट्वेंटी थाउजेंड का हुआ था, उससे लास्ट ईयर टेन थाउजेंड का होता। बस ज़रूरी थोड़ा ना कि प्रॉफिट बढ़ ही रहा है तो मैं जब मैं आपके बिजनेस क्या कर लूँगा तो प्रॉफिट सेम रहेगा, घट भी तो सकता है। तो इसका मतलब अब इसमें क्या होता है कि भी इसमें डीलर जो ऐसी नेगोशिएशन ऐसी होती है कि बोलते हैं कि भी ना तेरी ना मेरी, एक काम करते हैं पिछले साल जितने भी मुनाफा कमाए ना उसका एवरेज ले लेते हैं।
तो सबका एवरेज लेके चलिए, देखिए डेढ़ लाख डिवाइड बाय फाइव तो कितना हुआ तीस हज़ार multiply by three years of purchase. ये मल्टीप्लाई बाय थ्री क्या है, यानी कि जब मैं आपका बिजनेस एक्वायर कर लूँगा, ठीक है, तो मैं आपके नाम पे जो है कब तक मैं अपना आ, आ, जो है वो मुनाफा कंटिन्यू कर सकता हूँ, यानी कि तीन साल तक तो मैं आपके ही जो गुडविल के दम पे जो मैं मैं आपका मुनाफा कमाऊंगा। तो यानी कि गुडविल कितना आएगी, या क्या average profit multiply by three years purchase, तो वैल्यू कितना आ गई नाइन्टी थाउजेंड। ये आपकी क्या क्या आ गई वैल्यू ऑफ गुडविल, यानी कि अब मैं आपको नब्बे हज़ार रुपये ज़्यादा दूंगा एज गुडविल। ये कौन सा मेथड आपका, simple average profit method, right. तो देखिए गुडविल का फॉर्मूला क्या बन गया आपका, average profit multiply by the years of purchase. मैं फिर से बोल रहा हूँ, नंबर ऑफ ईयर्स परचेज का मतलब क्या है, अगर मैं आपके बिजनेस को एक्वायर करने जा रहा हूँ, मान लीजिए मैंने एक्वायर कर लिया, ठीक है, उसके बाद कल तक आप ये बिजनेस आपके नाम पे चल रहा था, अभी काफ़ी लोगों को पता नहीं चला कि मैंने आपका बिजनेस एक्वायर कर लिया, ठीक है, तो इसका मतलब लोग अब तक जो आपके प्रोडक्ट को खरीदते थे हैं, अगले दिन भी खरीदेंगे। भाई ये थोड़ा ना कि जैसे मैंने आपका बिजनेस आपका आपका खरीद लिया, कल उसके बाद से वो वो प्रोडक्ट जो जो है सेल ही नहीं होगी बिल्कुल भी, बिल्कुल प्रॉफिट ही नहीं होगा, राइट। तो इसका मतलब कुछ साल तक वो प्रॉफिट जो है वो मैं भी कमाऊंगा, तो उसको बोलते हैं number of years purchase, right. अच्छा क्लास याद रखना, एवरेज प्रॉफिट को हम बोला करते हैं वैसे हम फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। बस सीधी सी बात है, हम क्या निकाल रहे हैं एवरेज प्रॉफिट, भाई ये फ्यूचर में मेंटेन होने वाला है, तो इसको बोलते हैं हम फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। अब क्वेश्चन आता है कि फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट को निकालें कैसे। So how to calculate future maintainable profit, कैसे निकालना है? पहले आप ले लो प्रॉफिट फॉर द ईयर जो कि आपको गिवन होगा वो लेके चलेंगे। इसके बाद आपको कुछ एबनॉर्मल नॉन प्रॉफिट एक्सपेंसेस और लॉसेस को ऐड करना है। क्यों ऐड करना है? मैं आपके बिजनेस को परचेज कर रहा हूँ, ठीक है भाई। मान लीजिए पिछले तीन साल में, मान लीजिए पिछले तीन साल पहले आपके बिजनेस में कुछ चोरी हो गई थी, मान लीजिए दस हज़ार रुपये का आपका नुकसान हो गया। अब जब मैं आपका बिजनेस का एक्वायर करूँगा तो क्या मैं वो लॉस भी कंसिडर करूँगा for the purpose of calculation of goodwill? भाई मैं लास्ट ईयर का क्या करूँगा, प्रॉफिट लेके चल रहा हूँ और मुझे पता चला कि ऐसा एक ऐसा नुकसान आपका हुआ है जो आपकी कंपनी में क्या वो लॉस हो गया, डैमेज हो गया या चोरी हो गई। लेकिन जब मैं आपका बिजनेस क्या कर लूँगा, कहते हैं वो वही सेम, तो क्या एक्वायर करने के बाद भी क्या चोरी होगी? भाई चोरी थोड़ा ना हो या ना हो। तो फिर हम क्या करते हैं, एक तरह देखें हम प्रॉफिट कौन से लेते हैं, ओनली दी ट्रेडेड प्रॉफिट लेके चलते हैं और नॉर्मल जो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में जो प्रॉफिट एंड लॉस होते हैं सिर्फ उसी को कंसिडर किया जाता है, एबनॉर्मल को नहीं, राइट। तो जो लॉस हुए हैं पास्ट में, जो भी एबनॉर्मल लॉस हुए हैं सबको ऐड बैक करोगे। कौन कौन से हो सकते हैं? लॉस बाय फायर या थेफ्ट, Loss on sale of fix assets, interest और dividend paid, voluntary retirement compensation. देखिए वॉलंटरी रिटायरमेंट कंपेंसेशन का मतलब है जैसा मान लीजिए आपकी कंपनी में कोई एम्प्लॉई है, ठीक है, वैसे देखिए रिटायरमेंट की एज क्या होती है, सिक्सटी ईयर्स होती है। मान लीजिए किसी पर्सन ने फोर्टी ईयर्स की एज में रिटायरमेंट ले, क्या ले लिया, वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया, तो उसको आपको कुछ अमाउंट देना पड़ा, भाई देते ना जैसे कहते हैं ग्रेचुटी देना पड़ा या कुछ पेंशन देनी पड़ी या जो भी कुछ है लिविंग कैश में देना पड़ा, जो कि आप, आपने उसको एक्स, आपने उसको पता नहीं था, वो सडनली हो गया। भाई वॉलंटरी रिटायरमेंट तो कब बंदा कोई भी ले सकता है ना, ठीक है। तो at the time of retirement आपको कुछ हैवी पेमेंट करनी पड़ेगी, लेकिन जब मैं आपका बिजनेस कर लूँगा जरूरी थोड़ा है कि जो बाकी एम्प्लॉयज़ हैं वो भी जो है वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लेंगे, ठीक है। तो वो तो आपके लिए एक्सपेंस है, लेकिन वो मैं एक्सपेंस क्या करूँगा, वो क्या है एबनॉर्मल, यानी कि अनएक्सपेक्टेड जो है वो एक्सपेंस है, ये एक्सपेंस है, उसको मैं क्या करूँगा, एड बैक करूँगा, राइट। Then अब बात करते हैं कुछ एबनॉर्मल भाई गेन भी हो सकता है, जैसे कि इंश्योरेंस क्लेम हो गया, मैं जैसे देखिए लॉस बाय फायर हुआ था, आपने क्या करा था उसका इंश्योरेंस करा रखा था, वो मिल गया आपको, तो वो प्रॉफिट में ऐड होगा होगा तो मैं उसको क्या करूँगा माइनस, क्योंकि वो क्या है abnormal. Then profit on sale of fix asset, देखिए सीधी सी बात है, बिजनेस ऑपरेशन जो है डेली जो बिजनेस जो कंडक्ट होता है क्या होता है ऑन ट्रेड बेसिस है, ट्रेड मीन सेल और सेल और परचेज ऑफ गुड्स होता है, ठीक है। बिल्डिंग बेचने का काम नहीं है, प्रॉपर्टी बेचने का काम नहीं है। अगर मान लीजिए आपने कोई कंपनी बेच दी, सॉरी बिल्डिंग बेच दी, उस पर आपको गेन हो गया, एप्रिसिएशन मिल गया आपको, वो आपने प्रॉफिट में ऐड कर दिया, ठीक है, तो वो क्या आपका एबनॉर्मल है ना, ठीक है, एबनॉर्मल गेन है, वो डेली बेसिस पे तो नहीं होता ना, तो उसको क्या करेंगे माइनस। देन इंटरेस्ट और डिविडेंड, आपने डिविडेंड डिक्लेयर डिक्लेयर करा, ठीक है भाई, वो सॉरी आपको डिविडेंड मिल गया, वो आपका अनएक्सपेक्टेड है भाई, कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करे ना करे, वो किस पे डिपेंड करता है, कंपनी पे डिपेंड करता है ना, तो उसको क्या करेंगे हम माइनस, या कम या ज़्यादा जो भी कुछ होता है भाई। हो सकता है एक कंपनी जो हर साल डिविडेंड डिक्लेयर करती है, लेकिन रेट भी तो वेरी हो सकता है भाई, हो सकता है आज आपने दस परसेंट गया, उससे पिछले साल आपका आठ परसेंट ही था, ठीक है, तो एक वो इसको भी हम एक तरह से एबनॉर्मली मान के चलते हैं। देन प्लस क्या करेंगे हम, over valuation of opening stock. देखिए इसके समझने के ध्यान से देखिए, आपने इलेवन स्टैंडर्ड में आपने एक अकाउंट बनाया होगा, that is called trading account. Trading account बनाया होगा आपने, यहाँ पर क्या लिखते थे आप, सेल्स, फिर लिखते थे आप क्लोजिंग स्टॉक, टोटल आ गया। यहाँ क्या लिखते थे आप, परचेजेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, ये सब लिखते थे आप, ठीक है, एंड ओपनिंग स्टॉक आता था।
ये सब आपके आइटम आते थे, राइट। अब क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, over valuation of opening stock. अब ध्यान से देखिए, अगर मान लीजिए ये ओपनिंग स्टॉक ये अगर ओवर वैल्यूड हो जाए, यहाँ पे क्या आता है आपका ग्रॉस प्रॉफिट होता है, ठीक है। अगर ये ओवर वैल्यूड हो जाए तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पिछले साल या कब किसी भी लास्ट ईयर में आपने ओपनिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड किया होता है, जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट कम हो गया, तो वो एड बैक करना पड़ेगा, तो हमने उसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अच्छा, अगर इसका उल्टा हुआ तो, यानी कि अगर ओपनिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड हो तो क्या होगा, अगर अंडर वैल्यूड होगा तो फिर ग्रॉस प्रॉफिट आपका ज़्यादा आया होगा, ठीक है, तो उसकी वजह से आपका मुनाफा ज़्यादा होगा, तो आपको क्या, क्या करना होगा, माइनस करना होगा। सो that means इन दोनों केसेस में कोई भी सिचुएशन हो आपको वाइस वर्सा लेके चलना है। आप, आप क्लोजिंग स्टॉक लेके चलिए, मान लीजिए अगर क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड है, अगर देखिए क्रेडिट साइड ज़्यादा होगी तो आपका ये ग्रॉस प्रॉफिट भी ज़्यादा बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। तो अगर ओवर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक हुआ तो उसका क्या, क्या करेंगे, हम माइनस कर देंगे। आगे देखिए, आगे लिखा हुआ है capital expenditure treated as revenue expenditure, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने कोई मशीनरी पच्चीस की दी, जो कि ये क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर, आपने उसको पी एंड एल में डेबिट कर दिया, आपने इसको पी एंड एल में डेबिट कर दिया, जो कि ये बैलेंस शीट का पार्ट बनना चाहिए था। तो अगर ये, अगर आपने इसको पी एंड एल में डेबिट कर दिया तो उसका मतलब क्या होगा, आपका प्रॉफिट लो, आपका प्रॉफिट कम हो गया होगा, तो प्रॉफिट कम हो गया तो आपको अब बढ़ाना पड़ेगा, तो हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। Same way for revenue expenditure treated as capital expenditure. Then अगर कोई भी अदर कोई फ्यूचर एक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस तो उसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, राइट। बस आपके हाथ में क्या जाएगा, ये Average Profit या फिर future maintainable profit. Alright class, so देखिए हमने ये सिंपल जो फॉर्मूला देखा, average profit multiply by number of years purchase, right. चलिए अब हम इसके बेसिस पे क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। The following information is as follows about Big B Limited. Profit given है आपको 2019 का, 20 का, 21 का एंड 22 का। क्या लिखा हुआ है, profits are before managerial managerial remuneration amounting rupees fifty thousand in 2019, 70,000 in 2020, 80,000 in 2021 and 1 lakh in 2022। यानी कि ये जो प्रॉफिट्स आपको गिवन है चार साल के, ये गिवन है आपको बिफोर मैनेजरियल रेमुनरेशन, यानी कि आपको ये मैनेजर रेमुनरेशन, ये क्या आपके कम, ये बी-, देखिए आप क्या दे रहे हो किसी को रेमुनरेशन यानी कि सैलरी दे रहे हो, वो क्या है, एक्सपेंडिचर है, यानी कि वो एक्सपेंडिचर अब तक आपने इसको रिकॉर्ड ही नहीं किया तो वो माइनस करना पड़ेगा ना।
Then क्या लिखा हुआ है, in 2019 there was a loss of 45,000 because of sudden floods in nearby river. तो ये क्या आपका अनएक्सपेक्टेड लॉस जो कि आपने रिकॉर्ड कर दिया होगा, तो अब हम इसको करेंगे एड बैक करेंगे, बिकॉज क्या ये आपका, अ, अनएक्सपेक्टेड लॉस। भाई जब मैं आपका बिजनेस क्या करूँगा जरूरी तो ना फिर से कुछ लॉस हो जाए। Then C point, closing stock जो है two thousand twenty, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी में ओवर वैल्यूड हो गया, तो ओवर वैल्यूड का मतलब क्या होगा, ग्रॉस प्रॉफिट बढ़ गया होगा, अब हमें इसे कम करना होगा। आगे लिखा हुआ है however in 2021 the opening stock was correctly valued. देखो सीधी सी बात है, अगर ओवर वैल्यूड में अगर कुछ गड़बड़ होगी तो अगले साल वो क्या बन जाएगा, ओपनिंग स्टॉक, तो वो भी गड़बड़ होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ये बोल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 2020 में गड़बड़ हुई थी, 2021 में उन्होंने रिकॉर्ड सही कर दिया था। देन डी पॉइंट का लिखा हुआ है in 2021 there was a repair of rupees 25,000 resulting in the improvement of plant, यानी कि प्लांट खरीदा होगा कुछ रिपेयर जो कि क्या है एक तरह का कैपिटल एक्सपेंडिचर है। However the amount spent was charge to revenue, यानी कि इसको पी एंड एल में डेबिट कर दिया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम एड बैक करेंगे। Then now it is agreed to be capitalize for valuation of goodwill subject to a depreciation charge of 10% per annum on diminishing balance. Depreciation कहाँ पर आएगा, ये ये किसकी बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं इंप्रूवमेंट ऑफ प्लांट जो किया था, राइट। आगे लिखा हुआ है calculate the value of goodwill on the basis of 4 years purchase of future maintainable profits, calculate on weighted average profit of the last 4 years. All right, ठीक है। तो देखिए क्लास सॉल्यूशन देखा यहाँ पे, देखिए प्रॉफिट आपको गिवन है हर साल का, ये लिख दिया हमने। अनएक्सपेक्टेड लो 2019 में ऐड कर दिया। क्लोजिंग स्टॉक देखिए ओवर वैल्यूड था, जिसकी वजह से क्या होगा, ग्रॉस प्रॉफिट ज़्यादा हो गया होगा, तो हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया। कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ था 25,000 का, वो हमने क्या कर दिया, एड बैक कर दिया। डेप्रिसिएशन यहाँ पर देखिए, डेप्रिसिएशन जो हुआ था यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, देखिए, अ, 25,000 का क्या हुआ था, वैल्यू एडिशन हुआ था। अब इस साल डेप्रिसिएशन मिलेगा 10% के हिसाब से, तो डेप्रिसिएशन लग गया, बट कौन सा डिमिनिशिंग से, राइट। तो यहाँ पर देखिए 25,000 की वैल्यू थी, इस साल डेप्रिसिएशन लग गया 2,500 का, वैल्यू कितनी रहेगी, अ, 22,500। तो नेक्स्ट ईयर जो टेन, टेन परसेंट लगेगा किस पे लगेगा, इस पे 10% लगेगा, तो 10% नेक्स्ट ईयर डेप्रिसिएशन कितना लग गया, 2250। That's it. तो आपके पास फिर, अम, अ, सॉरी, अ, एफ एम पी आपके पास आ गई है, फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। उसके बाद आपको एवरेज निकालो और एवरेज करने के बाद आपने क्या कर दिया, गुडविल से मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। तो ये था आपका how to calculate goodwill on the basis of simple average profit.
चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट होगा देखिए वेटेड एवरेज। देखिए वेटेड एवरेज आपको आइडेंटिफाई करने की सबसे बड़ी ये है कि जब अगर कोई ट्रेंड होगा तो वेटेड एवरेज लग जाता है। ट्रेंड इन द सेंस, जैसे एग्जांपल देखिए 2017 में प्रॉफिट कितना था दस हज़ार का, 18 में 20,000 का, 19 में 30,000 का, 2020 में 40,000 का। तो देखते हो अब ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, दैट मीन्स हर साल जो है प्रॉफिट बढ़ रहा है, ठीक है। ये तो देखो मैंने स-, सिर्फ ये समझाने के लिए लिखा हुआ है, वैसे जरूरत होना कि इसी सेम तरीके से जो है मुनाफा बढ़ता रहेगा, यानी कि कोई ना कोई ट्रेंड नजर आ रहा है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, तब उस केस में जो है वेटेड एवरेज लगता है, राइट। अच्छा याद रखना क्लास, अगर मान लीजिए वेट्स आपको क्वेश्चन में गिवन है तो ठीक, अगर ना गिवन है तो आप क्या करोगे, याद रखना जब, जब भी वेटेड एवरेज लगता है तो जो करंट ईयर होता है उसकी वेटेज ज़्यादा होती है हमेशा। तो देखिए करंट ईयर कौन सा आपका 2020, तो उसकी वेटेज क्या होगी 4, उससे पिछले साल 3, फिर 2 एंड देन 1, राइट। तो देखिए इसी सेम क्वेश्चन को मैंने क्या कर दिया, वेटेड एवरेज निकाल लिया, तो सबका एवरेज ले लिया जो हमने निकाला था future maintainable profit divide by the total weights, सबको ऐड कर दिया मैंने, इन सबको वेट्स को मैंने ऐड कर दिया, one plus two plus, plus three plus four but divide by ten कर दी, आपका क्या आ गया ये weighted average multiply by 3, आपका क्या रहेगा goodwill. Simple. Now moving to next question number 2, A has the following profits after tax given आपको 40%, this one this this this, okay, but हमें क्या करना होगा, ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स करना होगा, बिकॉज सारे हमें एडजस्टमेंट भी तो लेनी है। देखिए प्रो-, टैक्स कब लगता है, नेट प्रॉफिट पे, बट वो नेट प्रॉफिट आपका करेक्ट भी तो आना चाहिए, राइट। अगर इनकरेक्ट है तो, तो हमें क्या करना होगा, पहले बिफोर टैक्स निकालना होगा, उसके बाद सारे एक्सपेंडिचर या एक्सपेंसेस को सारे एडजस्टमेंट को प्लस में माइनस करना होगा, उसके बाद जो प्रॉफिट आएगा फिर टैक्स देना होगा, और फिर आपका, आप, आपके पास क्या आएगा फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। क्या लिखा हुआ देखिए, income from non trade investment 2000 है, देखिए नॉन ट्रेड है, ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, यानी इनकम हुई है जो कि इसमें ऑलरेडी एडेड है, तो हम क्या करेंगे माइनस। आगे लिखा हुआ है on first April 2020 a machine having a book value of rupees 10,000 was for, sold for rupees 12,000. The proceeds from the sale of the machine were wrongly credited to P&L account and no entry was passed to rect-, to rectify this. देखिए क्या हुआ था कि मशीन को बेच दिया जिसकी बुक वैल्यू 10,000 थी और उसको मार्केट वैल्यू बेच दिया 12,000 में। अब क्या हुआ कि इसको पी एंड एल में ज-, ग-, गलती से क्रेडिट कर दिया, जो कि नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये क्या है, कैपिटल इनकम है। तो इससे क्या होगा, प्रॉफिट आपका बढ़ गया होगा, तो उसके क्या करेंगे हम माइनस करेंगे। डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ था 10% का, तो देखिए डेप्रिसिएशन भी देखो इस पर इफेक्ट आएगा।
क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड हुआ तो क्या करेंगे हम इसको? प्लस करेंगे, एड बैक करेंगे। एंड ये कौन सी ईयर का? ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू का। एंड सिक्स थाउजेंड हुआ नेक्स्ट ईयर में, दोनों ही साल में ओवर वैल्यूड हुआ। इसके बाद इंक्रीज इन मैनेजर रेमुनरेशन जो हुआ इस, इस साल से, यानी कि इसके बाद की बात हो रही है, ठीक है ना, इसके बाद की बात हो रही है। बीस हज़ार हर साल जो है मैनेजर रेमुनरेशन बढ़ गया। Increase in profit before tax three years due to winning of a contract. अच्छा, एक कॉन्ट्रैक्ट जो है विन जीता है उन्होंने कंपनी ने, जिसकी वजह से जो है प्रॉफिट बिफोर टैक्स नेक्स्ट अगले तीन साल जो है वो बढ़ जाएगा कितने से, इतने से। हमें क्या करना है, calculate the goodwill at three years purchase. Okay, पहले देखिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकाल लिया, ये गिवन था आपको, सॉरी आफ्टर टैक्स गिवन था। अब बिफोर टैक्स देखिए कैसे निकालना है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो गिवन है आपको divide by the tax rate. जैसे देखिए क्या गिवन है, टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी का नाइन्टी थाउजेंड गिवन है, right, divided by tax rate. Tax rate कितना है, फोर्टी परसेंट है, तो बस divide by point four, simple. Sorry ये ऐसा नहीं होगा, tax rate one minus point four ऐसे होगा, राइट। तो कितना हो गया one lakh fifty thousand, one seventy, two lakh and two lakh fifty thousand. अब हमें यही बेस लेके चलना है। पहले देखिए नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट हर साल थी, वो हमने माइनस कर दिया दो हज़ार रुपये से, देखा था हमने। सेल ऑफ फिक्स एसेट थी जो कि बारह हज़ार क्या करता उन्होंने पी एन एल में क्रेडिट कर दिया था, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे। अब इसके बाद देखिए इसका डेप्रिसिएशन एडजस्ट करेंगे। देखिए दस हज़ार की जो है मशीनरी थी उसको बेच दिया, तो बेचने, बेचने के बाद जो है क्या हुआ, डेप्रिसिएशन खत्म हो गया होगा, डेप्रिसिएशन खत्म हो गया। पहले उन्होंने डेप्रिसिएशन माइनस किया हुआ था, अब हम क्या करेंगे, हम ऐड बैक करेंगे। आई रिपीट क्लास, आपने बुक वैल्यू पे जो है कोई एक फिक्स एसेट रिकॉर्ड की हुई थी जिस पे आप जो है टेन परसेंट का जो है हर साल डेप्रिसिएशन माइनस कर रहे थे, हर साल डेप्रिसिएशन माइनस कर रहे थे। अब हुआ क्या कि पहले तो आपने उसको रिकॉर्ड ही नहीं किया कैपिटल एक्सपेंडिचर में, लेकिन हम उसको रिकॉर्ड करना होगा, ठीक है। अब जब रिकॉर्ड करोगे तो आपकी जो है फिक्स एसेट तो क्या क्या होगी, कम हुई होगी, तो आपका डेप्रिसिएशन तो सेव हो जाएगा ना, सेव हो जाएगा। तो अब इसको क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन को एडजस्ट करेंगे यानी कि एड बैक करेंगे, और वो किससे, डिमिनिशिंग मेथड से। तो पहले साल हज़ार, उसके बाद नौ सौ, उसके बाद आठ सौ दस। बाकी under valued of closing stock given था आपको, ये हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। वैल्यू ऑफ ओपनिंग स्टॉक देखिए इस साल यहाँ देखिए टू थाउजेंड ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में अंडर वैल्यूड हुआ था ओपनिंग स्टॉक, तो हमने एड बैक कर दिया। लेकिन नेक्स्ट ईयर ये अ, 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 जो, अ, कहते हैं क्लोजिंग स्टॉक नेक्स्ट ईयर क्या बनेगा ओपनिंग स्टॉक, तो हम क्या करेंगे इसको माइनस कर देंगे। क्लियर? बस आपके पास फ्यूचर मेंटेन प्रॉफिट आ गया बिफोर टैक्स, वेट्स आपको गिवन थे, आपने निकाल लिया वेट्स, आपका आ गया ये। उसके बाद मैनेजर रेमुनरेशन माइनस कर देंगे, आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो गया था, ये हम अच्छा इसको हमने सेपरेट क्यों करा क्योंकि ये 2023 ऑनवर्ड्स है, राइट। फ्यूचर मेंटेन प्रॉफिट इतना आ गया, टैक्स रेट इतना था, बस आपके पास आ गया future maintain profit after tax multiply by the goodwill, आपके पास ये अमाउंट हो गया, दैट्स इट। तो देखिए आपका इजी था, आपका फर्स्ट टॉपिक आपका कवर होगा, that is the valuation of goodwill on the basis of the Average Profit. And average profit में आपके दो थे, that is simple average and the weighted average, right. So I hope students आपको बेसिक क्लियर होगा होगा। Thank you.